अधर्नियत सवापती जी, राश्पती जी के अभी भाषन पर धन्यवाद देने के लिए मैं भी इस चर्चा में शामिल हुआ हूँ राश्पती महोदाया के भाषन में देश वाषियों के लिए प्रेरणा भी थी, प्रोट्शाहन भी था और एक प्रकार से सत्य मार्द को पुरस्कृत भी किया गया था आधर ने सभापती जी के पिछले दो धाई दिन में इस चर्चा में करीब सत्तर मानिय सांसदों ने अपने विचार रखे हैं इस चर्चा को सम्रुद बनाने के लिए राश्पती महोदाया के अभी भाषन को व्यक्षाइद करने में आप सभी मानिय सांसदों ने जो योगदान दिया है इसके लिए मैं आप सबका भी आफ़ार बेक्त करना है अधर्य सभापती जी भारत की आजहादी के इतिहास में हमारी सांसदी लोगतांतिक यात्रा में बहुत दशकों के बाद देश की जनता ने एक सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने का हो साथ साल के बाद ये हुआ है कि दस साल के बाद कोई एक सरकार फीर से उसकी वापस ही हुई है और मैं जानता हूँ कि भारत के लोकतंत्र की छे दसक के बाद आयुए घटना असामान ये घटना है और कुछ लोग जान बुश करके उससे अपना मूँ फेर करके बैठे रहें कुछ लोगों को समझ नहीं आया और जिनको समझ आया उन्होंने हो अल्ला उस तुशा में किया कि ताकि देश की जनता की इस विवेक बुद्धी पर देश की जनता के इस महत्वपू निर्णे पर कैसे चाया कर दी जाए कैसे उसको ब्लक आउट किया जाए इसकी कोशिश हुई लेकिन मैं पिछले दो दिन से देख रहा हूं कि आखिर तक पराजय भी स्विकार हो रहा है और दबे मन से कम मन से विजय भी स्विकार हो रहा है आजरे सहाती जी कॉंग्रेस के हमारे कुछ साथियों को मरदय से धन्यवाद करना चाहता हूं क्योंकि नतीज़ आये तब से हमारे एक साथी की तरफ से मैं देख रहा था उनकी पार्टून को समर्खन तो नहीं कर देते लिए कि आखेले जिन्दावे के दोड़ रहते और मैं कहता हूं वो जो कहते थे उनके मुझ में गीश सक्कर और यह मैं क्यों कह रहा हूं क्योंकि उन्होंने बार बार ढोल पिता था एक पिहाई सरकार इससे बड़ा सत्य क्या हो सकता है कि हमारे दस साल हुए है बीस और बाकी है एक तिहाई हुआ है जो तिहाई बाट और इसलिए उनकी भवी शमानी को लिए मैं उनके मुझ में जी सकता हूं आधनिय सभाबती जी दस वर्सों के अखंड एक निश्ट अभीरत सेवा भाव से की हुए कार्य को देश की जनता ने जी भरकर के समर्थन दिया आधनिय सभाबती जी इस चुनाओं में देश वाच्छों की विवेग बुद्धी पर गर्व होता है क्योंकि उन्हों ने प्रपय गंडा को परास्त कर दिया है देश की जनता ने परफॉर्मंस को प्राथ्विक का दिये है भर्म की राजनीती को देश वाच्छों ने ठुकराया है और वरोसी की राजनीती पर विजय की महौर लगा है आदेने सभाबते की सम्मिधान के 75 वे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं इस सदन के लिए भी ये पढ़ाव विशेस है क्योंकि इसे भी 35 सा हुए है और इसलिए एक सुहक सहियोग है आदेने सभाबती जी मेरे जैसे बहुत लोग है इस देश के सारवजेने गीवन में जिनके परिवार में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है गाउं का प्रदान भी नहीं रहा है राजनीती से कोई सरोकार नहीं रहा है लेकिन आज अनेक महत्वकों पदों पर पहुंच करके देश की सेवा करता हुए और उसका कारण बाबा साब आमबेड करने जो संविधान दिया है उतने हम जैसे लोगों का अउसर दिया है और मेरे जैसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर द्वारा दिये गए संविधान के कारण यहां तक आने का आउसर मिला है और जनता जनार्दन ने उत पर महर लगाई तीसरी बार आने का मुगा मिल गया आदेनिया सभापती जी संविधान हमारे लिए यह कोई आर्टिकल्स का कंपाइलेशन मात्र नहीं है हमारे लिए उसका स्पिरीट भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए किसी भी सरकार के नीती निर्धारन में कार्यकलापों में हमारा संविधान लाइट हाउस का काम करता है दिशा दर्शक का काम करता है हमारा मार्दर्शन का कि आदेने सभापती जी मुझे आथ है मैंने जब लोकसभा में हमारी सरकार के तरफ से कहा गया कि हम 26 नमंबर को संविधान दिवस के रुपत बनाएगी तो मैं हराम हूँ जो आज संविधान की प्रत लेकर के कूदते रहते हैं दुनिया में लहराते रहते हैं उन लोगों ने विरोध किया था 26 जनवरी तो है तो संविधान दिवस क्यों लाएगी और आज संविधान दिवस के माध्यम से देश के स्कूल कॉलेचिज में संविधान की भावना को संविधान की रचना में क्या भूमिका रही है देश के जनमान में महापुरूस होने संविधान के निरमान में इन कारों से कुछ चीजों को छोड़ने का निरने किया इसके विशए में हमारे स्कूल कॉलेजिज में अभिस्तार से चर्चा हो निबंदस परदाएं हो चर्चा सबाएं हो एक व्यापक रूप से सम्विधान के प्रती आस्ता का भाव जगे और सम्विधान के प्रती समझ विक्सित हो देश वांचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन सम्विधान हमारी सर्चे बड़ी प्रेणा रहे इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं और अब जब 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तो हमने इसे एक जन उत्सव के रुप में राश्ट व्यापी उत्सव बनाने बढ़ता है और इससे देश के कौने कौने में सम्विधान की भावना को सम्विधान के पिस्षे को मकसद है उसके विशे में भी देश को आउगत कराने का प्यांस है आदनिय सभाबती जी देश की जंता ने हमें तीसरी बार जो आउसर दिया है वो आउसर विशिद भारत आत्म निर्फर भारत इस यात्रा को मजबूती देने के लिए इस संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए हमें देश के कोटी कोटी जनों ने आशिरवाद दिये आदेनिय सभाबती जी ये चुना दस वर्ष की सिद्धियों पर तो महर है ही लेकिन ये चुना भविश के संकल्पों के लिए भी देश की जनता ने हमें चुना क्योंकि देश की जनता का एक मत्र भरोसा हम पर होने के कारण आने वाले सपनों को संकल्पों को सिद्धा करने के लिए हमें आउसर दिया आदेने सभाबती देश की जनता है देश ने पिछले दस वर्षों में हमारे देश की अर्थववस्ता को दस नंबर से पांच नंबर पर पहुँचाने में सभावता जाएं और जैसे जैसे नंबर निकरता की सिद्धी कर पहुँचता है एक की तरफ पहुँचता है तो जुनौतियां भी बढ़ती है और कोरोना के कखीन कालखन के बावजुद संगर्ष की वैश्विक परिशित्यों के बावजुद के तनाव के वातावरं के बावजुद में हम हमारे देश की अर्थ बवस्ता को दस नंबर से आज विश्व में पांच नंबर पर पहुँचताने में चलाए इस बार देश की जनता ने हमें पांच नंबर से तीन नंबर की एकनोमिक पर पहुचाने के लिए जनादेश दिया है और मुझे पक्का विश्वास है इस देश की जनता ने हमें जो जनादेश दिया है हम भारत की अर्थ बवस्ता को विश्व के टॉप तीन में पहुचा के रहे हैं मैं जानता हूँ हादर ने सवापती जी यहां कुछ ऐसे विद्वान है जो यह मानते हैं कि इसमें क्या है यह तो होने ही वाला है यह तो अपने आप तीसे नंबर पर पहुंचने वाली है यह तो अपने आप हो ही जाएगा ऐसे विद्वान है अब यह लोग ऐसे हैं जिनोंने आटो पाइलोट मोड पर सरकार चलाने का या तो रिमोट पाइलोट पर सरकार चलाने का उनको आधी है इसलिए वो कुछ करना धरने में विश्वाव नहीं करते हैं वो कुछ करने धरने में विश्वाव नहीं करते हैं वो इंतजार करना जानते हैं लेकिन हम परिश्वन में कोई कमी नहीं रखते हैं आने वाले वर्षों में पिछले दस वर्षों में हमने जो किया है उसको गती भी बढ़ाएंगे उसका विस्तार भी बढ़ाएंगे और गहराई भी होगी उर्चाई भी होगी और हम इस संकल्प को पुरा करने हैं आदर्णिय सभापती जी चुनाओ के दर्मियान में देश वाच्छों को कहता था कि जो दस साल हमने काम किया है हमारे जो सपने और संकल्प है उसके हिसाब से तो यह एक्वेटाइजर है में कोर्थ तो अभी शुरू हुआ आदर्णिय सभापती जी आने वाले पांच साल मूल सुविधाओं के सैचुरेशन के और हम एक सामान्य नागरी की जो रोजबरा की जिन्दगी की आवशक्ताएं होती है एक गरिमा पूर्ण जीवन जीने के लिए जिन व्यवस्ताओं के जिन सुविधाओं के जिस प्रकार के गवर्णन्स की आवशक्ताएं होती हैं हम इन मुलगुत्स विधाओं के सैचुरेशन का यूग के रुप में उसको परिवर्टित करना चाहते हैं आधनिय सभाफती जी आने वाले पांच बर्ष करीबों के खिलाप मिरनायत लड़ाई के हैं आने वाले पांच बर्ष करीबी के खिलाप गरीबों की लड़ाई और मैं मांता हूँ गरीब जब गरीबी के खिलाप लड़ाई के लिए एक सामर्त के साथ खड़ा हो जाता है तो गरीबों की गरीबी के खिलाब के लड़ाई सभलता को प्राप्त करती है और इसलिए आने वाले पाँच साथ गरीबी के खिलाब लड़ाई के मिरनायक वर्षा है और ये देश गरीबी के खिलाब लड़ाई में वीज़ाई होकर के रहेगा ये पिछले गर्षान के अनुभाव के आधार पर मैं बहुत इस बात से कह सकता जब देश दूनिया की तीसरी बड़ी एकोनोमी बनेगा तो इसका उलाव इसका प्रभाव जीवन के हरक्षेत्र पर पढ़ने वाला है विकास के विस्तार के अनेक आउसर उप्लब तो होने वाले हैं और इसलिए जब हम दुनिया की तीसरी नंबर की एकोनोमी बनेगे तब भारत के हर्षकर पर सकाराप में प्रभाव तो होगा लेकिन वैश्वित परिवेश में अभुत्पुर्व प्रभाव पैदा होने बाद के आदेनिया सभापती जी हमाने वाले कालखन में नए स्टार्ट अफ का नई कंपनियों का वैश्विक उभार देख रहे हैं और मैं देख रहा हूं कि आने वाले कालखन में हमारे टियर टू टियर थ्री सिटीज भी ग्रोथ एंजिन की भुमिका में देख रहे हैं आदेनिया सभापती जी यह सबादी टेकनोलोजी डिवन सबादी और इसलिए हम कई नए सक्ट्रस में नए फुद्प्रिंट्स भी अवश्य उसे देखेंगे लिए हादने सभापती जी आने वाले पांग साल में पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में बहुत तेजी से बढ़लाव आने वाला और इसका लाव भारत के कोटी कोटी जनों को जन्द से जन्द मिले उस दिशा में हम गंबीता से आगे बढ़ना चाहते हैं हमारे छोटे शहर जाए खेल जगब हो जाए शिच्छा जगब हो जाए इनोवेशन हो जाए पेटन की रिजिस्ट्री हो मैं साथ देख रहा हूँ कि हमारे छोटे छोटे शोटे शहर होचारों के ताजार में से शहर है भारत में एक विकांस का नया इत्याद बढ़ने बादे हैं मैंने पहले भी कहा है भारत के विकांस याक्ना में जारब प्रमुकुस्तान है उसका ससर्थिकरण हमको आउसर ये बहुत बड़ी कांकत देवाने हैं हादनिय सवाब अपीजी हमारे देश के किसान हमारे देश के गरीब हमारे देश के मुआ हमारे देश की नारी शक्ती है आदनिय सवाब अपीजी हमने हमारे वितार से आता है हमारा जो खुस्तस है उसको हमने रेखांकित किया है आदनिय सवाब अपीजी यहां भी नहीं साथियों ने खेती और किसानी को लेकर के हरे इन अपिस्तार से अपने विचार रखे हैं और अनेक बाते सकारत में रुप से भी रखी है मैं किसानों को लेकर सबीर सब्सक्राइब आगर करता हूं बिते दस वक्ते हमारी खेती हर प्रकार से लाबकारी हो पिसान को लाबकारी हो उसका हमने हमारा धान केनी पिया है अनेक हो जरा उसको हमने पाकर देने का प्रयास किया है चाहे खसल के लिए रण हो जातार नए भी पिसानों को उखलब दहो आग की कीमत उचीत हो और खसल भीमा का लाब पहले की सारी मुशिबते दूर के लिए पिसानों को सब्सक्राइब कर दो जाए MSP पर खरीक की कांप हो अमने पुराने सारे रेकोर्ट तोड़कर भी पिसानों को लाबकार दो जी जिसे बाजार तक हमने किसानों के लिए हर गवस्ता को बहुत माइक्रो प्लानिंग के साथ मजबूती देने का भरपूर बरसत प्रयास किया है और गवस्ता को हमने चाग चौबंद किया हादरिये सभापती जी एले हमारे देश में छोटे किसानों को किसान क्रेडिट कार लोन पाना की खरी ना के बारत प्लानिंग को बहुत मुश्चिंग जब देशिंग के सिंग्याद सबसे अधीक आज हमारे लीक्यों के कारण किसान क्रेंट कार के मिस्तार के कारण हमने किसानी को एक व्यापक स्वरूट पे देखा है और व्यापक स्वरूट पे हमने किसान क्रेडिट कार्ट किसान क्रेडिक कार्ट का हमने लाप मुहेब नव्या है और इसके किसान को ने मजबुती देए किसान इभी हमने का मजब यह धिया और इसके कार्ट कारिश दस सां में एक मार किसानों के कार्ट माभी के भौत दोल के गई कि कि सानों को गुम्रा कर रहे था पर्सक प्यास किया रहे था और साथ हजार करोन की कर्जमा पे उसका इतना हलना मचाया इतना हलना मचाया और एक अनुमान था उसके लाभा थी शरीर देश के तीन करोड किसान थे सामाने गड़ी छोटे किसान का तो उसमें नामों निशान नहीं था जिसको सबसे जरुवत थी इसकी उनकी योजना में कोई परवान नहीं थी और उन तक कोई लाभ पहुँच भी नहीं पाया था लेकिन आदर्णिय सभापती जी जब किसान कल्यां हमारी सरकार के रदय में केंद्र में हो तो नीटिया कैसी बनती है कल्यान कैसे होता है लाभ कैसे पहुँचता है उसका मैं इस सदन को उदहार देना चाहता हूँ आदर्णिय सभापती जी हमने प्रदान मंत्री किसान संबान योजना चलाई और प्रियेम किसान संबान योजना का लाभ दस करोड किसानों को हुआ है अर्शेशन में और प्रियें तेन लाक। करोड रुपिये हम किसानों को देख चुके हैं आदनियत सभापती जी देख रहा है चूट फ्यलाने वालों की सत्य सुनने की ताकत भी नहीं होती जिनका सत्य से मुकामला करना इस ते लिए जिनके हौसले नहीं है वो बैठ करके इतनी चर्चा के बार उन्होंने उठाए हुए सवालों के जवाब भी सुनने की हिम्मत नहीं है इन्होंने ये अपर हाउस को अपमानित कर रहे हैं इस अपर हाउस की महान परंपरा को अपमानित कर रहे हैं आधरियत सभापती जी देश की जंता ने हर प्रकार जो उनको इतना पराजीत कर दिया है कि अब उनके पास गली महले में चीखने के सिवाए कुछ बचा मेंगी हमारे भाजी ओहला और मादान छोड़के भाग जाना यहीं उनके नसीप में लिखा हुआ मानिय सदेश्णगन अत्यंत दर्दनाक पीड़ा दाएक ऐ मर्या दित आचरन से देखकर महूं साशन तीसरे निरंतर लगातार का आलमी है छे दर्शक के बाद मैंने चर्चा की और मैंने अनुरोद किया कि पर्तिपक्ष के नेता को बिना बे रोग टोग बोलने का सुफ़र दिया आज वो सदन छोड़कर नहीं गए हैं मर्यादा छोड़कर गए हैं आज उन्होंने मुझे पीट नहीं दिखाई है भारत के सुविधान को पीट दिखाई हैं आज उन्होंने मेरा अनादर और आपका अनादर नहीं किया है उस सपत का अनादर किया है तो सुविधान के तैतली है बारत के सुविधान की इस से बड़ी अपमानित बात नहीं हो सकता है एसा कैसे हो सकता है हाउस अफ एल्डर्स दिएपर हाउस हमें देश का मार दुर्शन करना है मैं उनके आच्रन की भर्षना करता हूँ देश के 140 क्रोड लोग इसे हाथ होंगें सदन का मतरब है सत्ता पक्ष की बात सुनो जब आपने अपनी पूरी बात कह दी मान ये सदशेगन आप सब जानते हैं कल देर रात तक चर्चा रखी गई हर सदशेगो मोका दिया गया it is an occasion where they have challenged Indian constitution they have outraced the spirit of Indian constitution they have disregarded the oath they have undertaken मैं इस कुर्ची पर बैठकर कि इतना दुखी हूं कि भारत के सुईधान का इतना बड़ा अपमान इतना बड़ा मजाक भारत का सुईधान हाथ में रखने की किताब नहीं है जीने की किताब है मैं आशा करता हूं कि वो आत्म चिंतन करेंगे मंतन करेंगे अपने दिल को टटो लेंगे और करते भी पर आएंगे मानने प्रधान मंत्री जी आदेनिया सभापती जी आपकी वेदना मैं समझ सकता हूं कि एक सो चालीस करोर देश वाचियों ने जो निन्ने दिया है जो जनादेश दिया है इसे ये पचा नहीं पा रहे है और कल उनकी सारी हरकते फेल हो गई तो आज उनका वो लड़ाई लड़ने का भी होसला नहीं था और इसलिए उम्मेदान छोड़कर के भाग गए है अधनिय सभापती जी मैं तो कर्तव्य से बंदा हुआ हूं और नहीं मैं यहां कोई इबेट पर स्कोर करने के लिए आया मैं तो देश का सेवक हूं देश वाच्यों को तरह हिसाब देश की जनता को मेरे पल पल का हिसाब देना मैं उसे अपना कर्तव मानता अधनिय सभापती जी वैस्वीक परिसीतियां ऐसी पैदा हुई कि फर्टिलाइजर के लिए बहुत बड़ा संकट पैदा हुआ हमने देश के किसान को मुसिबत पोई नहीं आ रहे दिया और हमने करीब परीब बारा लाग करोड रुपिया फर्टिलाइजर में सबसीड़ी दी है और जो भारत के आजादी के इत्यास में सर्वाथित है और उसी का प्रणाब है कि हमारे किसान को फर्टिलाइजर का इतना बड़ा बोच उस तक हमने जाने नहीं दिया सरकार ने अपने कंदे पर उसको उठा लिया है आदे ने सभापती जी हमने MSP में भी record बढ़ोतरी की है इतना ही नहीं खरीद के भी record बनाए पहले MSP की गोशन होती थी लेकिन किसानों से कुछ भी लिया नहीं जाता था बाते बताई जाती थी पहले की तुलना में अनेक गुना जादा खरीदी करकर के हमने किसानों को स्थावर्थवान बनाने का प्यास अधरे सभापती जी है दस वर्सों में हमने कॉंगरे सरकार की तुलना में धान और गेहूं किसानों तक द्राइक गुना अधिक पैसा पहुंचाया और हम आने वाले पांच साल सिर्फ इसी का इंक्रिमेंटल बृद्दी करके रुकना नहीं चाहते हैं हम नहीं ने खेत्रों को उन कठिनायों का ध्धन करके उसकी मुक्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं और इसलिए आधरे जमापत जी अन्न भंणारन का विश्व का सबसे बड़ा भ्यान हमने हाथ लिया है और लाखों की ताइदार में विकेंद्रिती ववस्ता के तहट अन्न भंणारनों की रचना करने की दिसा में काम चल पड़ा है फ़ल और सब्जी एक ऐसा शेत्र है हम चाहते हैं किसान उस तरफ मुड़े और उसके बंणारन के लिए भी एक व्यापक इंफ्रास्रक्र के दिशा में हम काम कर रहे हैं आधरिये सभापती जी सबका साथ सबका विकास इस मूल मंत्र को लेकर के हमने देश सेवा के हमारी यात्रा को निरंतर विस्तार देने का प्यास किया है देश वाज्यों को गरिमा पूर्ण जीवन देना यह हमारी प्रात्मिक ता रही है आज़ादी के बाद अनेक दसों को तक जिनको कभी पूछा नहीं गया आज मेरी सरकार उनको पूछती तो हैं उनको पूजती भी है हमारे दिव्यांग भाई भेनों के साथ हमने मिशन बोड में उनकी कठिनाईयों को समझ करके माइक्रो लेबल पर उसको एड्रेस करने का प्रयास किया है और व्यभस्ता विक्सित करनेकर प्रयास किया है ताकि वे गरिमापुर्ण जीवन जी सकें और कम से कम किसी का सहारा उनको लेना पड़े इस दिशा में हमने काम किया है हादरी सभापती की हमारे समाज में किसे ने किसी कारण बस एक उपेक्षित वर्गव याने एक प्रकार चे समाज में बार बार हरदूत होने वाला वर्ग वो ट्रांसजेंडर वर्ग है हमारी सरकार ने ट्रांसजेंडर साथियों के लिए कानून बनाने का काम किया है और जब पस्षिम की दुनिया के लोग ये सुनते हैं उनको भी गर्व होता जब भारत इतना प्रोग्रेसिव है भारत के तरफ बने गर्वी की नजरे से देखा जाता है हमने उनको मुक्षदहरा में लाने का प्रयास शुरू कि आपने देखा होगा पदमा एवार्ड में भी ट्रांस जर्णर को अवसर देने में हमारी सरकार आ गया है अधेनिये सभावत है कि हमारे गुमंत जनजातिय समुदाय है हमारे गुमंत साथी हमारे बंजारा परिवार उनके लिए एक अलग कल्यान बॉर्ड बनाया है ताकि उनकी आवश्रक्ताओं को हम एड्रेस कर सकें और उनको भी एक स्थाई सुरक्षीत और संभावनाव वाला जीवन प्राप्त हो उस दिशा में हम काम कर रहे हैं आदर ये सभापती जी हम एक शब्द लगातार सुनते आये हैं पीवीटी जी पीवीटी जी पीवीटी जी हमारे जनजाती के समुव में ये सबसे पीशे रहा हुआ है और आजहादी के इतने सालों के बाद भी जिन्यों ने उनको नीकर से देखा होगा पता चलता है कि कैसी हालत में जीते हैं उनकी तरब किसी नहीं नहीं देखा हमने एक विशेश विवस्ता की है और पी-एम जन्मन योजनाव के अतहत चोपीस हजार करोड ये समुदा बिखरा हुआ है छोटी संग्या में बोड कарт sesi उनकी ताकत नहीं है और यहां देश की परंपरा ऐसी जिसकी बोड पी ताकत है उसी की चिंता करना लेकिन समाज के ऐसे अती पीशडी लोगों की कोछ चिंता नहीं करता हुआ हमने वे चिंता कि हैं क्योंकि हम भोत की राज़ी ती करते हैं हम घड़ी सवापती जी है हमारे देश पारंपारी पारिवारी का छल्या भारत की विकांस यात्रा का और व्यवस्ता का अंग रहा है जो हमारा विश्वकरमा समू है जिनके पास परंपरागत से हुनर है और जो समाय की आवश्रक्ताओं को पूरी करता है लेकिन उनकों कभी एड्रेस ने किये गया है हमने करीब करीब 13,000 करोड रुपे की ओजना से विश्वकर्वा समुदाय को आधूरिक्ता की तरफ ले जाना उनके अंदर पॉपेशनलिज वालों को कभी बैंक के दरवाजे तक देखने की हिम्मत नहीं होती थी हालत थी पहली बार देश मैं पी-म स्वनीदी योजना के तहद रहेडी पट्री वालों की चिन ताक्ति गई है और आज वो ब्याज के कुचक्र से भार आकर के अपने परिश्रम से और इमानदारी से जो रहेडी पट्री वालों को बैंकों से लोन मिले है वे लगातार बैंक वाले भी खुश हैं लेने वाले भी खुश हैं और जो फुट-पात पर रहेडी बैळता था आज एक थोटी दुकान दिशा में बनाने के दिशा में आगे बढ़ रहा है जो पहले खुच अधूरी आदेनेयат सभावती जी हम विमेन लेट डेवलप्मेंट की बात करते हैं एक दुनिया के परगतिशिल देशों के लिए भी के विमन की बात करते हैं लेकिन मिलेट डे डेवलप्मेंट की भात करते हैं तो उनके भी उत्साह में थोड़ी कमी ने जराती ऐसे समय भारत ने नारा नहीं निश्टा के साथ विमेन लेट डेवलोप्मेंट की और कदम बढ़ाए और महिला ससर्टिकर्ण का लाग आज दिख रहा है हरक्षेत्र में दिख रहा है और भारत की विकास यात्रा में वो कंटिबूट कर रहा है मैं आदेनिये सांसत सुधामूर्ती जी का अभार व्यक्त करता हूं कि कल उन्होंने चर्चा में महलाओं के आरोग्य के वीशे पर बल दिया था और उसका महात्मे क्या है उसकी आवश्रक्ता क्या है उसके बड़े विस्तार थे उन्होंने कहा था और आप उन्होंने एक बात है ये भी बड़ी इमोशनल बताई थी कि मा अगर चलिये गई तो उसका कोई उपाई नहीं होता फिर नहीं मिल सकती ये भी बड़ी भावात मक्ताथ उन्होंने बताया था बीमेन हेल्थ, सैनिटेशन, वैलनेस पर हमने दस वर्सों में एक प्राविरिटी सेक्टर के आपके काम किया है आधरनी सभापती जी टॉयलेट हो, सैनिटरी पैड्स हो, गैस कनेक्शन हो, प्रेग्नेंसी के दौरान वैक्सिनेशन की व्यवस्ता हो और इसका फाइदा हमारे देश की माताओं बहनों को मिला है, आधरनी सभापती जी, आरोग्य के साथ साथ महिलाए आत्म निर्भर बने, उस दिशा में भी हम लगातार काम कर रहे हैं, बीदे वर्षों में हमने जो चार करोड घर बनाए हैं, उस पेसे ज़्यादातर घर, हमने महिलाओं के नाम पर रहे हैं, बैंकों में खाते खुलने से, मुद्रा और सुकन्या, सम्रुद्धी जैसी योजना से, आर्थिक फैसलों बहें हैं, महिलाओं की भुमी का भी बड़ी हैं, भागीदारी भी बड़ी हैं, और एक प्रकार से, वो परिवार में भी अब निर्ने प्रक्रिया का हिस्सा बढ़ने लगी हैं, आदेनिये सभावति की, विमेन सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स, उससे जुड़ी दस करोड बहने, उनका आत्मवास्वास तो बड़ा ही बड़ा है, उनकी आई भी बड़ी हैं, अभी तक एक करोड बहने, जो ये सेल्फ हेल गुप्ने काम करती हैं, छोटा-छोटा गाउं में करोबार करती हैं, मिल करके करती हैं, किसी गाउंवालों की भी नजर नहीं जाती है आज मैं बड़े गर्व से कह सकता हूं कि उन्हीं में से एक करोड बहने लखपती दीदी और हम आने वाले समय में यह आंकड़ा तीन करोड बहनों को लखपती दीदी आज वाना ने कि दिशामें बढ़ा रहे हैं कि अधरी सभावत दीजी सरकार का प्रयास है कि हर नए सेक्टर को हमारी महिलाएं लीड करें को अगवाई करें उद्धिशा में हम प्रयास कर रहे हैं नई टेक्नलोजी आती है लेकिन महिलाओं के नसीब बहुत आखिर में आती है हमारी कोशिश है कि नई टेक्नलोजी का पहला आउसर हमारी महिलाओं के हाथ लगे और वे इसको बढ़ें और इसी के तहट नमो ड्राउन दीदी यह अभियान बहुत सफ़ता पुरवग आगे बढ़ा है और आज गाउं में किसानों को बदद करने का टेक्नलोजी के मादम से काम गाउं की हमारी महिलाए करी और मैं जब उनसे बात कर रहा तो मुझे कह रही है सब्सक्राइब आपने हमें पाइलट बना दिया है और पुरा गाम हमें पाइलट दीदी के नाम से जानने लिए और इस करीमा पुर्ण ब्याद उनके जीविन में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ी ताकत बन जाता है एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बन ज भाग्य है कैसे संवेदन सिल्व मामलों में भी राजनीती जब होती है तब कि तेजवाचियों को विशेशकर महिलाओं को अकल पर पीड़ा होती है यह जो महिलाओं के साथ होते हत्याचार में विपश्णा जो सिलेक्टिव रविया है यह सिलेक्टिव रविया बहुती चिंता जनत है आदेने सभापती जी मैं आपके मार्धम से देश को बताना चाहता हूँ मैं किसी राज्य के खिलाप नहीं बोल रहा हूँ नहीं मैं को राजनीतिक स्कोर करने के लिए बोल रहा हूँ लेकिन कुछ समय पहले मैंने बंगाल से आई कुछ तश्वीरों को सोशल मीडिया पर वीडियो देखा एक महिला को महां सरे आम सड़क पर पीचा जा है वह बहन चीख रही है लेकि महां खड़े हुए कोई उसकी मदद के लिए नहीं आ रहा है वीडियो बनाने में लगे हुए और जो कटना संदेश खली में हुई जिसके तस्वीर है रॉंग टे खड़े करने वाली है लेकिन बड़े बड़े दिग्ज मैं सुन रहा हूं कल से इसके लिए पीड़ा उनके शब्दों में भी नहीं जलक रही है इससे बड़ा सर्मिंदगी का दुखत चित्र क्या हो सकता है और जो अपने आपको बहुत बड़े प्रगति सिल नारी नेता मांते हैं वो भी मुझ पे ताले लगा करके बैठ गये हैं क्योंकि समन्द उनके राजलीतिक जीवन से जुड़े किसी दल्ग से हैं या उस राज चुप चाप हो जाए अधरिये सभापती जी मैं समझता हूँ कि जिस पकार से दिग्ज़ लोग भी ऐसी बातों को नजर अंदाज करते हैं तब देश को तो पिड़ा होती है मारी माता और बहनों को ज़्यादा पिड़ा होती है अधरिये सभापती जी राजनीती इतनी सिलेक्टिव हो और जहां इनकी राजनीती को अनुकुल नहीं होता है तो इनको साप सूंग जाता है ये बहुत चिंता का विशह है अधरिये सभापती जी भारत की जनता ने तीसरी बहार पूर बहुमत की स्थीर सरकार चुनकर देश में तो स्थीरता और निरंतरता को तो आदेश दिया ही है लेकिन इस चुनाओं के नतीजों ने विश्व को आस्वस्त किया है अधरिये सभापती जी और इस नतीजों के कारण भारत विश्व भर के निवेशों के लिए एक बहुत बड़ा आकर्षण का केंद्र बंद करके उभर रहा है इप्स और बड़्स का समय पुरा हो चुका है और भारत में विदेश का निवेश भारत के नभुजवानों के लिए रोजगार के नए आवसाल लेके आता है भारत के युवाओं की टैलेंट को विश्व के मंच पर ले जाने का एक आवसाल बन जाता है अदर ये सवापती है Honorable Prime Minister Honorable Members The reply to the discussion on the motion of thanks on the President's address is underway If the House agrees, the lunch hour may be dispensed with to conclude the discussion Do I have the leave of the House to dispense with the lunch hour today? Honorable Prime Minister Honorable Prime Minister आपने मुझे भी एक मोका दिया है जो मेरे से पहले एक चेर्मन को ही मिला है चो लिसन तो दो प्राइम मिनिस्टर इस थर्ड टर्म रपलाइख रिप्लाइग तो दिश्चूदिश दो तो दोस्टाइबा और आप से इंस्पिरेशन लेकर आप देखिए टेबल के उपर हमने पुर्शूं का वन थर्ड रिजर्वेशन कर दिया है Honorable Prime Minister आदर इनियस हभापती जी वेश्वीक अर्थ वबस्थाओं में संतुलन जो चाहते हैं उनका भारत का विजए उनके लिए बहुत बड़ी नई आशा लेकर आया है आज विश्व पारदर्शिता पर बरोसा करती है और भारत उसके लिए एक बहुत इस्रेश्ट भूमी के रुपे उभर रहा है आदर इस हभापती जी इस चुनाव नतीजों से जो केपिटल मार्केट है उसमें तो उचाल नजर आही रहा है लेकिन दुनिया में भी बहुत बड़ा उमंग और आनंद का माहोल है लेकिन इस बीच हमारे कॉंगरेस के लोग भी खुशी में मगन है मैं समझ नहीं पाता हूं कि ये खुशी का कारण क्या है और इस पर कई सवाल है क्या ये खुशी हार की हैट्रिक पर है क्या ये खुशी नर्वस नैंटी के शिकार होने पर है क्या ये खुशी एक और असफल लौंच की है हादनिय सभापती जी मैं देख रहा था ये उत्सा उमून से खरजे की खरगे जी भी बड़े दजर आ रहे थे लेकिन साइट खरगे जी ने उनकी पार्टी की बड़ी सेवा की है क्योंकि जो ये पराजय का ठीकरा जिन पर फुटना चाहिए था उनको उन्होंने बचा लिया और खुद दिवार बरके खड़े हो गए और कॉंग्रेस का रवया इसा रहा है कि जब जब ऐसी परिस्तिति आती है तो दलीत को पिछडे को ही ये मार जेलनी पड़ती है और वो परिवार बच निकल जाता है इसमें भी यही नजरा रहा है इन दुनों आपने देखा होगा लोग सभा में स्पीकर के चुनाओ का मस्क्ला हुआ है उसमें भी पराजय तो ताई थे लेकिन आगे किसको किया है तो एक दलीत को बड़ी चला दे लिए खेल खेला उन्होंने उनको मालूम था कि वो पराजित होने वाले है लेकिन उन्ही को आगे किया राश्पति उपराश्पति पद के चुनाल थे तो 2022 में उन्होंने उपराश्पति पद के लिए सुषिर कुमार सुन्देजु को आगे किया उनको मरवा दिया दलीत मरे उनका को जाता नहीं है कि 2017 में हारता ही थी तो उन्होंने मिराकुमार को लगा दिया पराजे हुआ उनको पराजे जहलना पड़ा कॉंग्रेस की SC ST OBC यह विरोधी मानसिकता है जिसके कारण यह पुर्वराश्पति स्री रामनात कोवी जी का अपमान करते रहे इसी मानसिकता के खारण देश की पहली आदिवासी महला राश्पति को भी उन्होंने अपमानित करना विरोध करने में कोई कमी नहीं नहीं लिगी और ऐश्य शब्दों का प्रोग जाए जो कोई नहीं कर सकता है आदिवाश्पति जी ये संसत ये उच्च सदन सार्थक वागद विवाद सब्वाद और इस मनों मम्थन में से अम्रत निकाल करके देश वाच्चों देने के लिए है ये देश का सबसे बड़ा मंच माना जाएगा लेकिन जब मैंने कई वरिष्ट निताओं की बाते सुनी पिछले दो दिन में सिर्फ मुझे ही नहीं पुरे देश को निराशा हुई है यहां कहा गया कि ये देश के इत्यास का पहला चुनाओ था जिसका मुद्दा सम्मिधान की रक्षा था मैं जरा उन्हें याद कराना चाहता हूं क्या अब भी एक नेरेटिव चलाते रहोगे क्या क्या आप भूल गए 1977 का चुनाओ अख्वार बन थे रेडियो बन थे बोलना भी बन था और यह की मुद्द पर देश्वासियों ने वोट किया था लोग तंतर की पुनस थापना के लिए वोट किया था संविधान की रक्षा के लिए पूरे विश्म में इससे बिड़ा कुदी चुनाव ने हुआ है और भारत के लोगों की रगों में लोग तंतर किस पकार से जीवित है वो संविधान की रक्षा का वो सबसे बड़ा चुनाव था और उस समय देश की विवेक बुद्धि ने संविधान के रक्षा के लिए अगर संविधान की रक्षा का चुनाव था तो देश वास्यों ने संविधान की रक्षा के लिए हमें योग्य पाया है संविधान की रक्षा के लिए देश वास्यों को हम पर भरोसा है कहां अगर संविधान की रक्षा के कर सकता है तो यही लोग कर सकते हैं और देश वाद्शियों ने हमें जनादेश दिया है आदर ये सभाबती जी जब खड़ गे यही बाते बोलते हैं तो जड़ा पीड़ा दाइक लगता है क्योंकि इमर्जन्सिय के दोराँ संविधान पर जो जुल्म हुआ जो बुल्डोजर चलाया गया संविधान के उपर लोग तंत्र की धज्जियां उड़ा दी गई तब उसी दल के महत्वपुर्ण नेता के रुपे बूर के साक्षी है फिर भी सदन को गुम रहा कर रहे है भादर निये सभाबती जी आपात काल को मैंने बहुत देकट से देखा है करोणों लोगों को कलपना भार की यांतनाएं दी गई है उनका जीना मुश्किल कर दिया गया था और जो संसत के अंदर होता था वो तो रेकॉर्ड पर है भारत के संविधान की बाते करने वालों को मैं पूछता हूँ जब आपने लोगसभा को साथ साल चलाया था लोगसभा का कारकाल पांच साल है वो कौन सा संविधान था जिसको लेकर कि आपने साथ साल तक सत्ता की मौजली और लोगों उपर जुल्म करते रहे दख जनों आर्टिकल्स पर यहने सम्विधान की आत्मा को छिन भी छिन करने का पाप इनी लोगे ने उस कालखन में किया था अड़ तीसवां उनन्तालिसवां और बायालिसवां सम्विधान सवसोदन और उस सउसोदन मों यहने मीनी कॉंस्टिटूशन के रुपे कहा जाता था यह सब क्या था आपके मुह में सम्विधान की रक्षा सब्द स्वभा नहीं देता है यह पाप करकर क्या बैठे वी लोग हो इमर्देंसी में पिछली सरकार में दस साथ यह केमिनेट में ते घड़के जी क्या हुआ था प्रदान मंत्री सम्विधानिक पद है प्रदान मंत्री के पद के उपर एनेसी बैठ जाना यह कौन से सम्विधान में से लाए थे वेवस्ता किस सम्विधान में से बनाया था आप लोग पर आपने देश के प्रदान मंत्री पद की घरीमा को चकना चूर कर दिया था और रिमोट पाइलोट बन करके आप उसके बाथे पर बैट गए थे कौन सा सम्मिदान आपको अनुमति देता है हादर निये सभापते जी जराए बताए हमको वो कौन सा सम्मिदान है जो एक सांसत को केमिनेट के निर्णे को सार्मजरी ग्रूप से फार देने का हक दे देता ह कौन सा सम्मिदान था किस हैसित से फना गया था आधरिये सभापती जी हमारे देश में लिखीत रूप में प्रोटोकॉल की व्यवस्ता है राश्पति उप्राश्पति प्रदानमंत्री स्पीकर सब कैसे कहा होते हैं कोई मुझे बताएं कि सम्मिधान की बर्यादाओं को त एक परिवार को प्राख्विकग का कैसे दी जाती थी कौन सा सम्मिदान था सम्मिदान इतक पदों पर बैठे विलोंकों बाद में एक परिवार के लोग पहले कौन से सम्मिदान की परियाता रखी थैं आपने और आज सम्विधान की बाते करते हैं सम्विधान लहराते हैं जय सम्विधान कहते हैं अरे आप लोग तो इंडिया इजी इंडिरा इंडिरा इजी इंडिया के नारे लगा करके जिये हो आपको सम्विधान की कोई आदर भाव कभी व्यक्त कर नहीं पाए हो आधनिय सभापती जी मैं बहुत दंबिर्टा से कह रहा हूं इस देश में कॉंग्रेस सम्विधान की सबसे बड़ी विरोती है उसके जहन में क्ति अधनिय सभापती जी इस पूरी चर्चा के दर पर आइन उनको 200 500 साथ की बाते करने का तो हक है लेकिमर्जेंसी की बात देख़े जो आपके पाप पुराने हो जाते हैं तो खतम हो जाते हैं क्या है अधर ने सभापती जी इस हाउस पर कोशिश की कई समिधान की बात करना लेकिन इमर्जन्सी को कभी भी आने नहीं देना ये चर्चा करने का उनों भाए लेकिन ये देश इनके साथ जो लोग बैटे हैं उसमें भी बहुत लोग हैं जो इमर्जन्सी के भुगत भोगी रहे हैं कि उनकी कुछ मजबूरिया होगी कि आज उनके साथ उन्होंने बैटना पसंद किया है मतलब अवसरवादिता का ये दूसरा नाम है संविधान के प्रति समरपन का भाव होता तो ऐसा नहीं करते हैं अधेडिया सभापती जी हापात का सिर्वेक राजनितिक संकट नहीं था लोग तंत्र संविधान के साथ साथ ये भावत बड़ा मानिविय संकट भी था अनेक लोगों को टॉर्चर किया गया था अनेक लोग जेल में मुर्ति को शनन हुए थे जय प्रकाद नाराण जी की तिक खराब हुई कि भार आकर के वो कभी ठीक नहीं हो पाए यहाल उन्होंने कर दिया था और प्रताड़ा सिर्व राजनिता हो कि नहीं है आम आदमी को भी नहीं छोड़ा गया था सामान ने मादमी को भी ने और इनको इनका इतने सारे जुल्म उसमें इनके लोग भी थे उनके साथ ये जुल्म हुआ लेकिन आज भूल है आदरीने सभापती जी वो दिन ऐसे थे कि चो कुछ लोग घर से निकले कभी घर लोट करके भापिस नहीं आये और पता तक नहीं चला उनका शरीर कहा गया यहां तक की घटनाएं घटी थे अधरीने सभापती जी यह बहुत सी पार्टी यह उनके साथ बैठी है वो अलपसंखकों की आवाज होने के जरा दावा करते हैं बड़े जाजा चिला करके बोलते हैं क्या कोई मुझफर नगर और सुक्मान गेट वहां अलपसंखकों के साथ इमर्जंसे में क्या हुआ था जरायात करने की हिम्मत करते हैं क्या बोलने की हिम्मत करते हैं क्या अधरिये सभाबती जी और ये कांग्रेस को क्लीन चेट दे रहे हैं कैसे देशesis को मापको नेगा ये शर्मनाख है कि ऐसी ताना सही को भी आज सही कहने वाले लोग हाथ में सम्मिधान की प्रतले करके अपने काले कारणावों को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं कि अधनी सभावती जी उस समय कई छोटे छोटे राजनी दल थे यह मरजन से के खिलाब लड़ाई के मैदान में उतरे तो दिरे दिरू नहीं अपनी जमीन बनाई थे आज वो कॉंग्रेस का सयोग कर रहे हैं अर्मा ने कल लोगसाभा में कहा था अब कॉंग्रेस का परजी भी यूग शुरू हुआ है यह परजी भी कॉंग्रेस है जहां वो खुद अकेले लड़े वहां उनका स्ट्राइट रेट शरम जरग है और जहां किसी के सहारे किसी के कंदे पर बैठने का मोगा मिला वही पर से बचकर क्या आये हैं देश्टी जनता ने आज भी कुछ फिकार नहीं किया है वो किसी की आड में आये हैं यह कॉंग्र परजिवी हैं किसी और के कारण सहियों की दरों के बोड़ खा करके वह जरा फली फुली ऐसा दिखता है और कॉंग्रेस का परजिवी होने का कारण उनके अपने कारणामस है वो देश की जनता का विश्वात नहीं भी लिपता है वो जोर तोड़ करके बचले का रास्ता खोज रहे है जनता जनादन का विश्वात जितने के लिए इनके पास कुछ नहीं है इसले फेक नेरेटिव के दोरा फेक वीडियो के दोरा देश को भ इस सदन में यह उच्छ सदन है यहां विकास के वीजन पर चर्चा होना स्वाभाविक अपिक्षित है लेकिन ब्रस्टाचार के घंबीर आरोपों से गिरी लोग यह कॉंग्रेस वाले ब्रस्टाचारी बचाओ आंदोलन चलाने लग दे हैं बेशर्मी के साथ जुनको सजाएं मिली है ब्रस्टाचार में इनके साथ तस्वीरे निकाले में को मजा आ रहा है पहले ये लोग हम को पूछते थे बाते तो बड़ी करते थे ब्रस्टाचारी ओपर कारवाई क्यों नहीं होती है और जब प्रस्टाचारी जेल जा रहे हैं तो हंगामा कर रहे हैं क्या आप लोगों को जेल के पहुए बेज रहे हूं हादने सभापति जी यहां चर्चा के दोरां केंदर की जांच एजन्शियों पर आरोप लगाए गए है जहांच एजन्सियों का इस सरकार दूरूप्यों कर रही है ऐसा कहा गया है हादरी ने सभापती जी अब आप मुझे बताईए ब्रस्टाचार करे आप सराब गोटाला करे आप बच्चों के क्लास के बनाने में गोटाला करे आप पानी तक में गोटाला करे आप आपकी शिकायत करे कॉंग्रेस आपको कौट में गशीट करके ले जाए कॉंग्रेस और अब कारवाई हो तो गाली देमोदी कौट और अपस में जरा साथ ही बन गई है लोग और हिम्मत है तो सदन में खड़ो करके जवाब मागो कॉंग्रेस पार्टी से मैं आप वारों से कहता हूँ कॉंग्रेस भी बताएं कि आपने प्रेस कॉंफरंस करके आपके गोटालों के इतने सारे सबूत देश के सामने कॉंग्रेस ने प्रेस कांफरंस की इनी लोगों के खिलाब की आप यह पताएं कि यह जो उन्हों का जवाब देने की उनके नरहिंबत तगी है अधरी सभापते जी यह ऐसे लोग हैं जिनका डबर स्टांडर्ड है दोहरा रविया है और मैं देश को बार बार यह बात याद दिलाना चाहता हूं यह कैसा दोगला पंचल रहा है यह लोग दिल्ली में एक मंच पर बैट करके जांच एजन्सियों पर आरोप लगाते हैं ब्रसाचारियों को बचाने के रहे रेलियां करते हैं और केरला में उनके साज आदे उनी के एक मुख्यमंद्री जो onके गडबंदर के साथ ही है उनको जेल बेजने की अपील करते हैं और भारत भरगार को कहते हैं कि इस मुख्यमंद्र को जेल बेज दो दिल्ली में E GRACBI की कारवाई उत पार हाय तोबा करते हैं और वही लोग उसी एजन्सी से केरल के मुख्यमंत्री को जैल बेजने की बात करते हैं साथ जाजे तब लोगों के मिन में सवाल होता है कि इसमें भी दोगलापन है अधरिये सवापती जी 36 गड़ में कॉंग्रेस सरकार के मुख्यमंत्री के साथ सराब गोटाला जुड़ा यही आप पार्टी वाले चीख-चीख करके कहते थे कि EDCBI को लगा दो और इस मुख्यमंत्री को जैल में डाल दो खुलियाम कहते थे और EDCBI काम करें इसके लिए गुजारिश करते हैं उनको तब EDCBI बहुत पारा लगता है फादर यह सभापती जी यह आज जो लोग जाँच एजन्सियों को बदराम कर रहे हैं हला मचा रहे हैं मैं जरा उनकी याददास पर जोड़ डालना चाहिए मैं ऐसा उनका आगरे करता हूँ जाँच एजन्सियों का पहले दुरूप्यों कैसे होता था कैसे होता था कौन करता था मैं जरा बताला चाहता हूँ मैं कुछ बयान आपके सामने रखता हूँ यह पहला बयान है 2013 का बयान क्या है कॉंग्रेश से लड़ना आसान नहीं है जेल में डाल देगी कि सी बी आई पीछे लगा देगी कॉंग्रेश सी बी आई वह इंकम ट्रेस्ट का भवय दिखा करके समर्थन लेती है यह स्टेट्मेंट किसका है यह बयान है स्वर्गिय मुलायम सिंग जी का कॉंग्रेस एजंसियों का कैसा दूरूप्यों करता है ये मुलायम सिंग जी ने काहा था और यहां इस सदन के मानिय सदस्त राम गुपाल जी को मैं जरा पूछना चाहता हूं कि राम गुपाल जी क्या नेता जी कभी जूट बोलते थे क्या प्राइटा जी तो सच बोलते थे आदेनिय सभाबते जी मैं रामकॉपाल जी को भतीजे को भतीजे को भताएं क्योंकि उनको भी आद दिला है कि राजनीती में कदम रखते ही भतीजे पर CBI का फंदा लगाने वाले कौन थे जरह याद दिला दे उनको पता चलेगा अदेनिय सभाबते जी मैं एक और बयान प्रकास कराज जी ने यह कहा हुआ है 2013 में कहा एक और महत्वपुन स्टेट्मेंट में पढ़ता हूँ और मैं याद दिलाना चाहत हूँ स्टेट्मेंट क्या है कि CBI पिंजने में बंद तोता है जो मालिक की आवाज में बोलता है यह किसी राजनीतिक व्यक्ति का बयान नहीं है यह हमारे देश की सुप्रिम कौट ने UPS सरकार के समय कहा हुआ बयान है इजन्सियों का दुरूप्यों कौन करता था इसके जीते जाकते सभूत आज मोजूद है आदेने सभावती जी ब्रस्टाचार के भिरुद्ध लड़ाई यह मेरे लिए चुनाव भारजित का तराजु नहीं है मैं चुनाव भारजित के लिए ब्रस्टाचार के लिए लड़ाई नहीं लट रहा हूं यह मेरा मिशन है यह मेरा कंविक्शन है कि आंप मनता हूं कि ब्रस्टाचार एक ऐसी दिमक है जिसने देश को खोखला कर दिया ऐकंप इस देश को ब्रस्टाचार से मुक्ति दिलाने के लिए ब्रस्टाचार के प्रती सर्वामान ने मानवी के मन में नफ्रत पादा करने के लिए मैं जी जान से जुटा हुआ हूँ और मैं इस पवित्र कारे मानता हूँ 2014 में जब मुवारी सरकार बनी तो हमने दो बड़ी बाते कही थे एक हमने कहा था मेरी सरकार गरीबों को समर्पीत है और दूसरा ब्रस्टाचार पर काले धन पर कड़ा प्रहार मेरी सरकार करेगी यह मैंने 2014 में सार्वजनिक रूप से कहा था है इसी धे कुले करके साथ एक तपर गरीबों के कल्यान के लिए वीष्व की सबसे बड़ी कल्यान जजना हम चला रहे हैं गरीब कल्यान जजना चला रहे हैं उसरी तरब ब्रस्टाचार के विरुथ नए कानून नई व्यवस्ताएं नए तंत्र हम विक्सित कर रहे हैं हमने ब्रश्टाजार निवारान अधिम्यम 1988 उसमें संसोधन किया हमने काने धन के खिलाप एक नया कानून बनाया बेनामी संपत्य को लेकर हम नया कानून लेकर क्या रहे हैं इन कानूनों से ब्रश्ट अधिकारियों पर भी कारवाई हो गई है लेकिन लीकेज हटाने के लिए हमने सकारात्मत गुष्ट से गवर्मेंट में भी बड़ाव लाया हमने डाइवेल बेनिफिट ट्रांसफर बड़ दिया हमने डिजिटल टकनॉलोजी का भरपूर उपयोग और तभी आज हर लाभारती तक उसके हक का फाइदा तुरंट सीधा पहुंच रहा है एक नए पैसे का लिकेज नहीं होता है यह हमारी प्रश्टाचार के खिलाफ लाइक है पहलू कि और जब सामाने नागरीक को यह ववस्ताइं मिलती है तब उसका लोगतंत्र बें महसुस होता है और जब अपनापन महसुस होता ने तब तीसरी बार बैठने का मोगा मिलता है अधरिया सभापती जी मैं नी संकोज रुप से कहना चाहता हूं लाग लग बेट नहीं रखता हूं और मैं देश वाजश्यों को भी कहना चाहता हूं कि मैंने एजन्सियों को ब्रस्टाचार और ब्रस्टाचारियों पर कड़ो से कठोर कारेवाई करने के लिए खूली छूट दे के रखी है सरकार कहीं पर भी टांग नहीं अड़ाएगी है हाँ वो इमांदारी से काम करें इमांदारी के लिए काम करें यह मेरी सूचना है और और आजने सभापती जी मैं फिर देश्वास्टों को कहना चाहता हूं कोई भी ब्रस्टाचारी कानून से बच करके नहीं निकलेगा यह मोदी की गारंटी है अधर्णिय सभापती जी राश्पती जी ने अपने संभुधन में पेपर लीक को एक बड़ी समस्या बताया है कि मेरी अपेक्षा थी कि सारे दल कि दलियर राजनिती से ऊपर उठकर इस पर अपनी बात रखते हैं लेकिन दुर्भाग्य से इतना संवेदन सिल महत्पपुन मुद्दा भी मेरे देश के नव जमानों के भविश्य के साथ जुड़ा मुद्दावी इन्होंने राजनिती के भेंट चड़ा दिया इससे बड़ा दुर्भागी क्या हो सकता है मैं देश के नव जमानों को आस्वस्त करता हूं कि आपको दोखा देने वालों को यह सरकार छोड़ने वाली नहीं है मेरे देश के नव जमानों के भविश्य के राज खिलवार करने वालों को सक्त से सक्त सजा मिलें इसके लिए एक के बाद एक एक्शन लिए जा रहे हैं संसद में इन गड़बडियों के खलाब सक्त कानून भी हमने बनाया है हम पूरी सिस्टिम को मजबुती दे रहे हैं कि भविश्य में मेरे देश के नव जमानों को आशन का भरिस्तिति में भी रहना न पड़े पूरे विश्वास के साथ अपने सामर्थों को प्रदर्शित करें और अपने हक का प्राप्त करें इस बात को लेकर कि हम काम कर रहे हैं कि आधने सभापती जी यहां कुछ आरोप लगाने की फैशन है लेकिन कुछ आरोप ऐसे उसके जवाब गटनाय खुद दे देती है और प्रत्यक्ष को प्रमार की को जरूरत नहीं होती है जम्मु कश्मीर में हाल में हुए लोगस्वाज चुनाव में मतदान के जहां करें हैं वो पिछले चार दसक के रकॉर्ड को तोड़ने हो जाए और इसको सिरफ कोई घर से गया बटन दबाके आया इतना नहीं है भारत के सम्विधान को स्विक्रुती देते हैं कि भारत के लोगतंत्र को सिखरूते देते हैं भारत के सीलेक्षन कमिशन को स्विक्रूते देते यह पहुत बड़ी संक्तित Patrioth देश्वासी जिस पल की प्रतिशा करते थे वह आज इतनी सहज सरलता के सामने दिख रही है अनेक दिशकों में बंद हर्ताल आतंकी धमकिया इधर उधर बंधमागे की कोशिश है एक प्रकार थे लोग तंतर पर गहार बनी हुई थे आज इस बार लोगों ने समिधान पर अतूर्ट विश्वास रखते हुए अपने भाग्य का फैसला लिया है मैं जम्मु कश्मीर के मद्दाताओं को विशेश सुर्च से बधाई देता हूँ अधरी सभापती के जम्मु कश्मीर में आतंक मात से हमारी लड़ाई एक प्रकार से अंतीम दौर पर हैं अंतीम चरण में आतंक के बचे हुए डेटवर्क को भी हम सक्ती से नेस्त नाबूत करने के लिए पुरी व्यूहरचा के साथ आगे बढ़ रहे हैं बीते दस वरसों में पहले की तुलना में आतंक की घटनाओं में बहुत गिरावट आई है अब पत्थर बाजी की खबरे भी चायद ही किसी कौने में कात्मार आजाए तो आजाए अब जम्मु कश्मीर में आतंक और अलगाओ खत्म हो रहा है और इस लगाओं में जम्मु कश्मीर के नागरी हमारी मदद कर रहे हैं नेत्रुत्व कर रहे हैं यह सबसे जड़ा विश्वांत पादा करने वाज़ा आज वहां टुरियम नए रेकॉर्ड बना रहा है निवेश बढ़ रहा है आज जो नौर्थ इसको लेकर सवाल उठाते हैं उन्होंने नौर्थ इसको अपने हाल पर छोड़ के रखा था क्योंकि उनकी जो चुनावी हिसाब किताब होता है नौर्थ इसके इतनी ही लोग सभाजी सीटे हैं क्या उससे राजनीती में फर्क पड़ता है कभी कोई परवाई नहीं उसे उनके नसीप पर छोड़ दिया था हमने हम नौर्थ इसको अदेश के विकास का एक ससत इंजिन बनाने की और हम साकत से लगें नौर्थ इस्ट पूर्वी एशा के साथ ट्रेड टूरीजम और कल्ट्रल कनेक्टिविटी उसका गेट में बन रहा है और यह जो कहते हैं ना 21 सधी भारत की सधी उसमें यह इनिशेटिव बहुत बड़ा का रोल्प्ले करने वादा है यह मैं स्विकार करना है अधरियनिया सभापति जी हमने नौर्थ इस्ट में गत्व पांच परस में जो काम किया और अगर पुनाने कॉंग्रेस के हिसाब से दाथ उसको अगर तुलना कर दी जाए हमने जितना काम पांच साल में किया है इतना अगर उनको करना होता ना तो कम से कम 20 सान लग जाते एक फीडियो और चली जाती है हमने इतना तेजी से काम किया है आज नौर्थ इसकी कनेक्टिविटी उसकी विकास का मुद्भूत आधार है उसको हमने प्राथ्पिक्ता दिये और आज भूत्काल के सारे इन्फ्राथ्टेक्टर से कही गिना आगे हम निकल चुके हैं और हम ने उसको करके दिकाए है आधेने सभाप्रदीगे नौर्थ इस्ट में साही शानती के लिए दस वर्सों में अनेक प्रयास किये गए हैं और निरंतर प्रयास किये गए हैं बिना रुके बिना ठके हर एक को विश्वास में लेते हुए में प्रयास किये गए हैं और उसकी चर्चा कम हुई है देश में लेकिन परणाम भावती आशा प्यादा करने वाले निकले हैं राज्यों के बीच सिमा वबाद संगर्षों को जन्म देता रहा है और आजाजी से अब तक निरंतर चलता रहा है हमने राज्यों को साथ बिठा करके सहमति के साथ जितने सिमा विवाद खत्म कर सकते हैं एक के बाद एक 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 अकॉड करते जा रहा है recorded है सहमती की record है और उसके लिए जो सिवाओं में किसी वो उदर जाना है किसी को यहां आना है कहीं रेखा यहां बनाने कहीं रेखा वहां वो सारे काम कर चुके है अध्यादनिय सभावती जी नौट इसकी बड़ी सेवा है मैं फिरेर हिंसा से जुडे संग्रटान ट्राव वन गिरों ação जो वहां लड़ाई लड़ते अरन ग्रांड रेके लड़ाये लड़ते आर व्यilotा को चुरूते देते हैं हर काउंटर को चुनआबा होता रहताब आज वर में तो शांत ले समझोते हो रहे हैं सस्तर सरंडर हो रहे हैं जो गंबीर गुणाना के अंदर हैं वो जेल जाने के लिए त्यार हो रहे हैं अदालत को फेश करने के लिए त्यार हो रहे हैं न्याय तंत्र के प्रती भरोसा बढ़ना संविधान के प्रती भरोसा बढ़ना भारत के लोग तंत्र पर भरोचा करना यह इसमें से अनुभव होता है और आज हो रहा है आधने सभावती जी मनिपूर के सबंद में मैंने पीछले सत्र में विस्तार से बात कही थी लेकिर आज मैं फिर से एक बाद दोहराना चाहता हूं मनिपूर की स्थिती सामान्य करने के लिए सरकार निरंतर प्रयासरफ है वहाँ जो कुछ भी घटना है घटी ग्यारा हजार से ज़्यादा फाइर की गई है मनिपूर छोटा साराज है ग्यारा हजार फाइर की गई है पांच सो से जाना लोग एरेस्ट हुए है हादर यह सभापते जी इस बात को भी हमें स्विकार करना होगा कि मनिपूर में लगातार हिंसा की घटना एक कम होती जा रही है इसका मड़लब सांती का आशा रखना सांती पर फरोसा करना संभव हो रहा है आज मनिपूर के अधिकाउस हिस्तों में आम दिनों की तरह स्कूल चल रहे हैं कालेज चल रहे हैं दप्तर और दूसरे संस्तान खूले रहे हैं अधिने सभापती जी मनिपूर में भी जैसे देश के अन्य भागों में परिच्छाएं हुई वहां भी परिच्छाएं हुई हैं और बच्चों का अपनी विकास यात्रा जारी रखी हैं अधिने सभापती केंद्रों राजसर का सभी से बात्तीत करके शांती के लिए स्वहार्द रास्ता खोलने के लिए लगातार प्रयास कर रही हैं छोटे छोटे इकाईयों से को जोड़ करके इन ताने बाने को गुंत रहा एक बहुत बड़ा काम है और शांती पुर्ण तरीके से हो रहा है बीते समय में पहले की सरकारों में ऐसा नहीं हुआ है ग्रह मंत्री स्वैम कई दिनों तक महां रहे हैं ग्रह राज मंत्री हप्तों तक महां रहे हैं और बार बार महां जाकर के संब्धित लोकों को जोड़ने का प्रयास करते रहे हैं आदर्णिय सभापती जी पॉलिटिकल लीडर्शिप तो है ही लेकिन सरकार के सभी परिष्ट अधिकारी जिसका जिसका इनकाम से संब्ध हैं वे लगातार वहां फिजिकल जाते हैं लगातार वहां संपर्ग मेरेते हैं और समँस्चा के समाधान के लिए हर परकार से प्रयासों को बल दिया जा रहा है आदर्णिय सभापती जी इस समाई मणिपूर में बाहठ का भी संकर चल रहा है और केंद्र सरकार राज सरकार से साथ मिल करके पूरा सहयोग कर रही है आज ही NDRK की दो टीमें वहाँ पहुँची है यहने की प्राकृतिक मुसीबत में भी केंद्र और राज मिल करके मनिपूर की शिंता कर रहे हैं आजने सभावती जी हम सभी को राज नीती से उपर उट करके वहां की स्थित्य को सामान बनाने में सहयोग करना चाहिए यह हम सब का कर्तब व्याए है आजने सभावती जी जो भी तत्व मनिपूर की आग में घी डालने की कोशिश कर रहे हैं मैं उनसे आगाह करता हूं कि यह हरकते बंद करें एक समय आएगा मनिपूर ही उनको रिजेक्ट करने वाला है ऐसे लोगों को आजने सभावती की जो लोग मनिपूर के इतिहास को जानते हैं मनिपूर की घटना क्रब को जानते हैं उनको पता है कि वहां का सामाजिक संगर्श का एक लंबा इतिहास रहा है उस संगर्श की मानसित्ता की जड़े बहुत गहरी है इसको कोई नकार नहीं सकता है और कॉंग्रेस के लोग यह न भुले कि मनिपूर में इनी इस कार्मों से दस बार राष्ट्पति शासल लगाना पड़ा है इतने छोटे से राज में दस बार प्रसेडेंशल डूल लगाना पड़ा है राष्पति शासल लगाना पड़ा है कुछ तो मुसीबते होगी और यह हमारे कार्गन में नहीं हुआ है लेकिन फिर भी राजरिती फायदा उठाने के लिए वहां पर चिस प्रकार के हरकते हो रही है और राश्पती जी आदर्णिय सभापती जी मैं सदन मैं देश वास्चों तो बेपतारा चाहता हूं 1993 में मनिपूर में ऐसे ही घटनाओं का करम चला था और इतना तिवर चला था इतना व्यापक चला था वो पांच सान लगातार चला था तो यह सारा इतिहास समझ करके हमें बहुत समध्दारी के पूर्वक स्थीतियों को ठीक करने के लिए प्रयास करना है जो भी इस पे सहयोग देना चाहते है हरे का सहयोग भी हम लेना चाहते है लेकिन हम सामान निश्थीति को बरकरार रखने में शांती लाने में भरपूर प्रयास कर रहे हैं कि आधने सभापती जी कि मेरा सवभागे रहा है कि मैं प्रधान मंत्री प्रधान सेवक के रूप में हाँ आया उसके पहले लंबे अर्शे तक मुझे मुख मंत्री के रूप में सेवा करने का आउसर मिला था और इसके करण मैं अनुभव से सिखाओं कि फैडरलिजम का महत्मय क्या होता है ؟ अर उसी मैं से कोप्रेटिव फैडरलिजम और उसी मैं से क्या कॉम्पिटिटिव कोप्रेटिव फैडरलिजम इन विचारों को मैं बल देता आया हूँ और इसी लिए जब G20 समीट हुई तो हम दिल्नी में कर सकते थे हम दिल्नी में बहुत बड़ा तामजाम के साथ मोदी की भावाई कर सकते थे हमने ऐसा नहीं किया हमने हर देश के हर राज्य के अंदर अलग-अलग कौने में G20 की महत्वपोर्ण कारिकम किये उस राज्य को जादा से जादा पहिश्मी प्रदिश्ना मिले इसके लिए प्यास किया रहे उस राज्य का ब्रांडिंग हो विश्व उस राज्य को जाने पहचाने उसके सामर्तों को जाने और उसकी विकास यात्रा के लिए खुद भी अपना रसी बज़्वाई इस जिशा में हमने काम किया है क्योंकि हम जानते हैं कि फैटरलिजम के और रूप होते है हादर ने सभापती की जब कोबीड के खिलाब हम लड़ाई ररते थे जितनी बार मुख्यमंतियों के साथ संबाद हुआ है शायर हिंदुस्तान के आजहाजी के इतियात में इतने कम समय में इतनी बार नहीं हुआ है हमने इतिया हादर नियस सभापती जी ये सदन एक प्रकार से राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है और इसलिए राज्यों के विकास के कुछ फोकस हे रिया उसकी चर्चा इस सदन में करना मैं उच्चित मानता हूँ और मैं कुछ आगरा भी साजा करना चाहता हूँ आज हम एक ऐसी स्थिति में है जहां हम अगली क्रांती का नेत्रुत्व कर रहे हैं इसलिए सेमी कंड़क्टर्स और एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्टरिंग जैसे सेक्टर्स में हर राज्यों ने बड़ी प्राक्पिकता से साथ अपनी नीत्या बनानी चाहिए योजना हो लेकर के आगे आना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि राज्यों के बीच विकास की स्पर्दा हो निवेश आकरशन करने वाली नीतियों में स्पर्दा हो और वो भी गुड गवर्णन्स के माद्यम से हो स्पष्ट नीतियों के माद्यम से हो मैं पक्का मानता हूँ कि आज जब विश्व भारत के दर्वाजे पर दस तक दे रहा है तब हर राज्यों के लिए उसर है और जब ये राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है तो मैं आगर करूँगा राज्यों से कि आप आगे आए और विकास की यात्रा में आप भी उसका फाइदा उठाईए रोजगार सुझन में इस राज्यों के बिश पर्दा क्यों नहीं होनी चाहिए हरा ले राज्य की उस नीती के कान उस राज्य में नौजवानों को इतना रोजगार मिला तो दूसरा राज्य कहा है तुम्हारे नीती में मैंने प्लस वन कर दिया तो मुझे ये फाइदा मिला रोजगार के लिए राज्यों के बीच पस पर्धा क्यों नहीं होनी चाहिए वह समझता हूं कि ये देश के नवजवानों के भाग्यों को बदलने में बहुत काम आएगा आज नौर्थिष असम में सेमी कंडक्टर पर तेज गती से काम चल रहा है और इससे असम नौर्थिष वहां के नवजवानों को बहुत फाइदा होने वाला है और साथ-साथ देश को भी फाइदा होने वाला है और नौर्थ इसकी धर्द को कि एक राज्य सरकार जब एग्रेसिवली नीतियों को ले करके आती है तो उसका अधर्णिया सभावती जी यूएन ने ये बारत की अपनी खुद की ताक्त है मिलेट हमारे चोटे किशानों की ताकत और जहां कम पानी है जहां सीचाहिकी सुविदाएं नहीं वहां पर मिलेट जो कि एक सुपर-फूर्ड है मैं मानता हूँ कि राज्य इसके लिए आगे आए अपने अपने राज्य के इस सुपर फूर को मिलेट को ले करके बैश्विक बजार में जाने की होज़ना बढ़ा है उसके करण दुनिया के हर टेबल पर हिंदुस्तान का मिलेट होगा डाइनिंग टेबल पर और हिंदुस्तान के किसान के घर में दुनिया से कमाने का अफसर प्रादा हो जाएगा खारत के किसान के लिए सबुर्दी के नए द्वार खुल सकते हैं मैं राज्यों से आगर करूँगा कि आप आईए अधनिया सभावती जी दुनिया के लिए नूट्रेशन मार्केट इसका सॉलूशन भी हमारे देश के मिलेट में यह सूपर फूर है और जहां पर नूट्रेशन की जिनता है वहां पर हमारा मिलेट बहुत बड़ा काम कर सकता है हम इतार होगे के दुरस्ते थे भी वैश्विक मंच पर ले जाने के लिए हमारे राज्य आगे आए अपने एक पहचान बढ़ाए आदर ने सभावती जी 21 फ्रस्यदी में इस आफ लिविंग यह सामान ने मानवी का हक है और मैं चाहता हूँ को राज्य सरकार अपने यहां के नीती नीयम व्यवस्ताएं उस प्रकार से विक्सित करें ताकि सामान नागरी को इज आफ लिविंग का आउसर मिले और इस सदन से राज्यों को अगर वो संदेश जाता है तो देश के लिए उप्योग रोखोगा आदिनिय सर्भापती जी ब्रस्टाचार की खिलाब जो हमारी लड़ाई है उसको हमें कई सतरों पर नीचे ले जाना पड़ेगा और इसलिए चाहे पंचायत हो नगरपाली का हो माहनगरपाली का हो तैसिल पंचायत हो जिला परिश्यत हो यह सारी काईयों एक ही मिशन के साथ ब्रस्टाचार से मुक्ती का राज्य अगर बिड़ा उठाएंगे तो हम बहुत तेजी से देश के सामान ने मानवी को जो ब्रस्टाचार से जूजना पड़ता है उससे मुक्ती दिला सकते हैं हादर्य सभापती जी समय की मांग है कि हमारे हैं एफिसेंसी अब होती है चलती है का जमाना चला गया है 21 सदी में भारत को अगर भारत की सदी की रूप में आपको प्रस्थाभित करना है तो हमारे governance के model में, हमारे delivery के model में, हमारे निर्णे प्रक्रिया के model में efficiency बहुत अनिवार है मैं आशा करता हूँ कि service की speed बढ़ाने में, निर्णेयों की speed बढ़ाने में efficiency की दिशा में काम होगा और जब इस प्रकार से काम होते हैं, तो transparency भी आती है hips and birth भी नहीं रहते हैं और सामान ने मानवी के हकों की रक्षा भी होती है और ease of living, इसका आहसास हर नागरी कर सकता है आदेनिय सभापती जी मेरा एक conviction है और मैं मानता हूँ क्या समय की मांग है हमारे देश के नागरीकों के जीवन से सरकार की दखल जितनी कम हो उस दिशा में हमने प्रयास करना चाहिए रोज मरा की जिन्दिगे में सरकार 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 अब हम उस दिशा में जा रहे हैं तब हाँ जिनको सरकार की जरुख है जिनके जीवन में सरकार की उप्योगी तावशक्ता है उनके जीवन में सरकार का अभाव नहीं होना चाहिए लेकिन जो अपने बलबुते पर जीवन को आगे बढ़ाना चाहते हैं सरकार का प्रभाव उनके रोकने का प्रयास न करें और इसलिए सरकार की दखल जितनी कम हो बैसी समाज और सरकार की व्यवस्ताओं को विक्सित करने के लिए मैं राज्यों से आगहर करता हूँ कि आप आगे आएजिए हादर निये सभावपती ही है क्लाइमेट चेंज की कारा प्राक्रुतिक आप्दाओं की स्थिती बढ़ती जा रहे है और वो किसी को एक कौने में करने वाला काम नी होता है हमने सामोई रुपते मिलकर के काम करना होगा राज्यों ने अपने अप्र सामर्थ बढ़ाना होगा ताकि प्राक्रुतिक आप्दाओं को हम पूरा पीने के पानी बेवत्ता वो भी उतना ही महतोर देना होगा सामाने मानुए को आरोगे की सेवा वो भी उतना ही महतोर देना होगा और मैं मानता हूँ कि हमारे राज्यों में राजनितिक इच्छा सकते के साथ इन मुर्भूत कामों की दिशा में हमारे राज्य जुरूर जुडेंगे अधर्णिय सभापती जी ये दसक और ये सदी भारत की सदी है लेकिन भुद्काल हमें कहता है कि आउसर तो पहले भी आये थे लेकिन हम अपने ही कारणों से अपने आउसरों को खोच चुके थे अब हमें अउसर खोने की गलती नहीं करनी है हमें अउसरों को ढूंड़ना है हमें अउसरों को जकड़ना है और अउसरों के सहारे हमें अपने समकल्पों को सिद्ध करना है कुछ दिशा में जाने का इससे बड़ा कोई समय नहीं हो सकता है जो समय आज भारत के पास है 140 करोर देश वास्चव के पास है विश्व के सबसे युवा आदादी वारे देश के पास है जो देश हमारे साथ आजाद हुए थे वो हमसे आगे निकल चुके है बहुत तेजी से आगे निकल चुके है हम नहीं पहुत माई है हमें इस स्थित्य को बदलना है और इस संकल्प को लेकर करके हमें गिजाए जिन देशों ने 80 के दसक में रिफॉर्म्स की है व्याज बहुत तेजी से एक विक्सित देश के रुपे खड़े हो गए हमें रिफॉर्म्स को बुरा मानने की ज़रूत नहीं है रिफॉर्म्स से कतराने की ज़रूत नहीं है और रिफॉर्म्स करते हैं तो खुर्ट की सत्ता चली जाएगी ऐसे भयवित रहने की ज़रूत नहीं है सत्ता को हथेया रहने की कोई आवश्यक्ता नहीं है जितनी भागीदार बढ़ेगी जितने इंद्रेडे की शक्ति सामान ने मानुई के हाथ जाएगी बैसा बताओं हम भी भले हम साइद लेट हुए हो लिएकिन हम उस अकांच्छाओं को पूर्ण करने में उस गती को प्राप्त कर सकते हैं और हम अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं अधणीर सभाकती जीए कि विच्शीद भारत का मिशन हैं यह किसी व्यक्ति का मिशन नहीं है 1414 करोर देश्वाच्यों का है किसी एक सरकार का मिशन नहीं है देश की सभी सरकारी इकाईयों का मिशन है और हम एक सुत्र में एक संक्रब के साथ मिल करके चलेंगे तो हम इन सपनों को साकार कर पाएंगे ऐसा हमारा पका विश्वास है अधने सभापती जी मैं विश्व मंच पर जाता हूं विश्व के अनेग लोगों से मिलता रहता हूं और मैं आज अनुभव कर रहा हूं कि पूरा विश्व निवेश के लिए तयार है और भारत हमकी पहली पसंद है हमारे राज्यों में निवेश आने बादा उसका पहला द्वार तो राज्य भी होता है अगर राज्य जितना जादा इस अफसर को जुटाएंगे मैं इसको मानता हूं उस राज्य का भी विकास होगा आदर्ये सभापते जी जिन जिन बातों को हमारे मानने सदोस्व ने उठाया था उन सब को संकलित रूत में जानकारी देने का मानने प्रयास किया है अरदेश के सामान मानने के अंधर जो उनों ने विस्वात प्रयदा किया है इसके लिए मेरी तरफ से भी और इस सदन की तरफ भी